जय हिंद दोस्तों, मैं vijay shukla, international coach, international athlete, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां पर होती है स्पोर्ट्स से जुड़ी हुई साइंटिफिक बात बगैर बकवास। तो आप सब लोग हैरान होंगे कि मैंने ये जो चश्मा या ग्लासेस लगाए हैं क्यों लगाए हैं। तो ये रनिंग के नए ग्लासेस हैं, इसको पहन के रनिंग बहुत अच्छी होती है। अब कितने लोग मुझसे एग्री करते हैं कि ये रनिंग के ही है, मैं एक बार आपको दिखा देता हूं। ये, ये रनिंग के लिए होते हैं। अगर आप एग्री करते हैं कि ये रनिंग के लिए है तो नीचे कमेंट करके बताइए यस, और अगर आपको लगता है यार ये रनिंग के तो नहीं है तो आप नीचे कमेंट करिए नो। और इसी के साथ आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं आसान भाषा में। तो जैसा कि आपको पता ही है कि ये रनिंग के नहीं है, ये स्विमिंग के लिए है। उसी तरीके से जिस तरीके से स्विमिंग के ये ग्लासेस आप रनिंग में यूज नहीं कर सकते, उसी तरीके से जो ये सबसे बड़ा मिसकॉन्सेप्ट है कि रनिंग हमेशा टोज पर होनी चाहिए, ज्यादातर लोग बोलते हैं पंजों पे भागिए, ये सबसे बड़ा मिसकॉन्सेप्ट है। इससे पहले मैं वीडियो में आगे बढ़ूं, मैं आपको वर्ल्ड के ग्रेटेस्ट, फास्टेस्ट और marathon world record holder Eliud Kipchoge का वीडियो दिखाऊंगा, जिसमें आपको क्लियर हो जाएगा कि रनिंग स्टाइल किस तरह से वेरी करते हैं। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो को। ओके, तो उम्मीद है आपको क्लियर हो गया होगा। आपने इलियट किपचोगे का रनिंग स्टाइल देखा, ना ही वो टोस पे लैंड करते हैं, ना ही वो बॉल ग्रिथ मिडफीट आर्च पे लैंड करते हैं, ना ही वो एड़ी पे लैंड करते हैं। उनका जो रनिंग स्टाइल है वो लेटरल है। लेटरल मतलब जब आप पैर का आउटर वाला हिस्सा, जूते का आउटर वाले हिस्से पे जब आप लैंड करते हैं, उसे लेटरल रनिंग स्टाइल बोलते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को देख करके काफी क्लियर हो गया होगा, और बाकी क्लियर करने के लिए मैं हूं। तो जो टोज रनिंग पे होती है वो ज्यादा से ज्यादा 100-200 मीटर होती है, और बहुत ज्यादा ले लें, बहुत कम रनर ऐसे मिलते हैं, 0.5% मिलेंगे शायद अगर पूरी हिस्ट्री खंगाले हम एथलेटिक्स की, जो 400 मीटर तक टोस पर भागते हैं। अब मिसकॉन्सेप्ट है कि टोस पर क्यों भागना चाहिए, तो टोस पर स्प्रिंटर ही भाग सकते हैं। आप कभी भी टोस पर नहीं भाग सकते। अगर आप टोस पर भागने की प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी रनिंग की स्पीड कम होगी और धीरे-धीरे आपकी परफॉर्मेंस कम होगी और आप इंजर्ड भी होंगे। पसीना बहुत आ रहा है क्योंकि हमारे यहाँ लाइट नहीं है, तो ध्यान रखिए कि आपको टोस पे बिल्कुल नहीं भागना है। आज से ही अगर आप टोस पे भाग देते हैं तो बंद कर दीजिए, कोई भी केनियन टोस पे नहीं भागते। अब कोशिश ये करिए कि आप अपने मिड फीट पे भागिए। अब मिड फीट पे भागने के लिए आप कैसे कर सकते हैं, उसके लिए दो चीजें करना बहुत जरूरी है। एक तो हिल रनिंग, जिसका वर्कआउट किस तरह करते हैं मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दिया है, मेरा वीडियो ऑलरेडी है। और दूसरा आपको Running Drills करनी है। Running Drills करने से आपकी हैमस्ट्रिंग और क्वाड काफी स्ट्रांग होती है, इससे आपका रनिंग स्टाइल काफी स्मूथ होता है। तो उम्मीद करता हूं कि आज के बाद आप लोग टोस पे भागना छोड़ देंगे। और अगर आपको अभी भी लगता है तो अभी एक डेमो कर लेते हैं यार।
इस वीडियो को अभी पॉज कर दीजिए या इस सुनने के बाद आप धीरे से अपने पंजों पे आ जाइए। द सेकंड आप पंजों पे आएंगे आपकी काफ स्ट्रेन में आ जाएगी, आपकी gluteus muscle, not gluteus, gastro muscle आपकी स्ट्रेन में आ जाएगी। तो सोचिए अगर आप थ्रू आउट द डिस्टेंस अगर आप टोस पे भागते हैं तो काफ पे कितना इंपैक्ट पड़ेगा। ये एक छोटा सा ट्रायल था। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन है आप कमेंट करके बता सकते हैं, कुछ जानना चाहते हैं मुझसे पूछ सकते हैं Instagram पे आकर के। मैं ज्यादातर लोगों के रिप्लाई नहीं कर पाता हूं, उसके लिए मैं कोशिश करूंगा कि जल्द से जल्दी चैनल ग्रो हो ताकि मैं ज्यादा लोगों तक पहुंच सकूं। तो उम्मीद करता हूं इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई है। अगर पसंद आई है चैनल को सब्सक्राइब करें, फ्रेंड एंड फैमिली से शेयर करें। जब तक नया वीडियो आता है, कीप रनिंग, टेक केयर, भारत माता की जय।